देखिए Class-10 के चैप्टर सेवन का एग्जाम्पल नंबर फिफ्टीन है। क्वेश्चन के अंदर हमसे बोला गया है if A minus five comma seven, B minus four comma minus five, C minus one comma minus six and D four comma five are the vertices of the quadrilateral, find the area of the quadrilateral A B C D. तो हमसे बोला गया है ए बी सी डी जो हैं वो एक जो है क्वाड्रिलेटरल के वर्टिसेस हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना है, उस ट्रायंगल का एरिया आप, सॉरी, उस क्वाड्रिलेटरल का एरिया आपको फाइंड करना है, ठीक है। अब देखिए क्वाड्रिलेटरल का नाम क्या है, ए बी सी डी। तो मैंने यहाँ पर जो है क्वाड्रिलेटरल बना लिया है ए बी सी डी। इनके जो कोऑर्डिनेट्स गिवन थे वो हमने यहाँ पर लिख लिए हैं। अब इन इसका क्या करना है, आपको एरिया निकालना है। अब देखिए जो कोऑर्डिनेट्स ज्योमेट्री में जो फॉर्मूला आपने देखा है एरिया निकालने का, वो ट्रायंगल का एरिया देखा है, ठीक है। अब जब ये क्वाड्रिलेटरल है तो आप क्या करेंगे, इसका एरिया निकालने के लिए आप इसे दो ट्रायंगल में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। अब आप या तो यहाँ से डायगोनल खींच दें या यहाँ से डायगोनल खींच दें, आपकी मर्जी है। मैं यहाँ से डायगोनल खींच रहा हूँ और जब ये यहाँ से मैंने डायगोनल खींचा तो अब ये दो ट्रायंगल में कन्वर्ट हो गया, एक तो ए बी सी और एक ए डी सी। तो अब आप क्या करें, पहले ए बी सी ट्रायंगल का एरिया निकालें, फिर ए डी सी ट्रायंगल का एरिया निकालें और दोनों को क्या कर दें, ऐड अगर कर देते हैं तो ए बी सी डी का एरिया आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहला काम आप ए बी सी के लिए कर लें। अब देखिए जब आप ए बी सी के लिए काम करेंगे तो कौन-कौन सा पॉइंट काम करेगा A B C area, A B C का एरिया निकालने के लिए, एक तो ये और एक ये और एक ये। तो मैंने यहाँ पर ये तीनों पॉइंट लिख लिए हैं। अब सबसे पहले आप क्या करें, X one, X two, X three लिख लें, Y one, Y two, Y three लिख लें। एक्स वन कितना है, माइनस फाइव, और एक्स टू आपके पास कितना है, माइनस फोर, और एक्स थ्री आपके पास कितना है यहाँ पर, एक्स थ्री आपके पास कितना है यहाँ पर, माइनस वन, ठीक है। और वाई वन की अगर हम बात करते हैं तो सेवन, और वाई टू कितना है आपके पास, माइनस फाइव, और वाई थ्री आपके पास कितना है, माइनस सिक्स, ठीक। अब आप क्या करें, एरिया निकालें ए बी सी का। अब the area of triangle A B C equal to half into formula मैंने यहाँ पर लगा लिया है पूरा। अब इनकी क्या करें, आप वैल्यू रख लें। तो हाफ इंटू एक्स वन कितना है आपके पास, माइनस फाइव, और वाई टू आपके पास कितना है, माइनस फाइव, और माइनस वाई थ्री आपके पास कितना है, माइनस सिक्स। अब माइनस यहाँ पर भी है और माइनस इसकी सिक्स के साथ भी है, तो प्लस सिक्स हो जाएगा। प्लस एक्स टू की अगर हम बात करते हैं तो एक्स टू है हमारे पास माइनस फोर, और इंटू वाई थ्री आपके पास कितना है, माइनस सिक्स, और माइनस वाई वन आपके पास है सेवन, तो ये कितना आ जाएगा, सेवन। और प्लस में यहाँ पर देखते हैं तो एक्स थ्री आपके पास कितना है, माइनस वन, और अगर आप वाई वन को देखते हैं तो वाई वन है आपके पास सेवन, और माइनस वाई टू की को देखते हैं तो वो है माइनस फाइव, तो माइनस यहाँ पर भी माइनस की वैल्यू में भी तो प्लस फाइव हो जाएगा, ठीक है। अब आप जब आगे देखेंगे तो हाफ इंटू हाफ़ इंटू माइनस फाइव और मल्टीप्लाई माइनस फाइव प्लस के सिक्स, तो कितने बचेंगे, प्लस के वन बचेंगे। और यहाँ पर जब प्लस है तो अंदर का साइन चेंज नहीं होगा, यानी माइनस फोर ही आ जाएगा और मल्टीप्लाई माइनस के कितने आ जाएंगे, थर्टीन, ठीक है। अब प्लस के ये ब्रैकेट से पहले प्लस का साइन, अंदर के साइन चेंज नहीं होंगे, यानी माइनस वन ही आ जाएगा और मल्टीप्लाई सेवन और फाइव कितने होते हैं, ट्वेल्व, ठीक है। अब क्या करेंगे आप, हाफ इंटू माइनस के फाइव और minus minus plus thirteen four ज़ा फिफ्टी टू होते हैं और माइनस और प्लस की मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस के ट्वेल्व आ जाएंगे, ठीक है। अब जब आप इसको आगे देखेंगे तो ये आ जाएगा हाफ और इंटू माइनस फाइव और माइनस ट्वेल्व कितने हो जाएंगे, माइनस के सेवनटीन और प्लस के आ जाएंगे फिफ्टी टू। अब आप क्या करेंगे, आप माइनस करें इसको, जब माइनस करेंगे तो आपको मिल जाएगा प्लस के थर्टी फाइव, ठीक। अब थर्टी फाइव की जब आप वन से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी फाइव अपॉइंट टू हो जाएगा और उसके बाद जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा seventeen point five unit square, ठीक है। तो आपने जब ए बी सी का एरिया निकाला तो वो आया सेवनटीन पॉइंट फाइव। अब आप क्या करेंगे, ए सी डी का एरिया निकालेंगे। तो देखिए अब ए सी डी का एरिया निकाल लेते हैं। जब ए सी डी का एरिया निकालेंगे तो पहले आप क्या करें, एक्स वन लिख लें। एक्स वन आपके पास कितना है, माइनस फाइव, और एक्स टू लिखें, फिर एक्स टू कितना है, फोर, और एक्स थ्री की अगर वैल्यू देखते हैं तो माइनस वन आ जाएगा। और वाई वन को देखते हैं तो सेवन, और वाई टू देखते हैं तो फाइव, और वाई थ्री देखते हैं तो माइनस सिक्स। तो area of triangle A C D, जब ए सी डी का एरिया निकालेंगे तो half into X one Y two minus Y three plus X two into Y three minus Y one और plus X three into Y one minus Y two, ठीक है। <clears throat> तो हाफ इंटू एक्स वन कितना है आपके पास, माइनस फाइव, और वाई टू आपके पास कितना था, फाइव, और माइनस वाई थ्री कितना था, माइनस सिक्स। तो माइनस इसमें भी है, माइनस की वैल्यू में भी, तो प्लस सिक्स हो जाएगा। प्लस एक्स टू आपके पास कितना है, फोर, और वाई थ्री आपके पास कितना है, माइनस सिक्स, और माइनस वाई वन कितना है, सेवन। प्लस एक्स थ्री आपके पास कितना है, माइनस वन, और वाई वन आपके पास कितना है, सेवन, और माइनस वाई टू आपके पास है फाइव, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, हाफ ऐसी रखें और माइनस फाइव ऐसी रखें, फाइव और सिक्स कितने होते हैं, इलेवन, और प्लस फोर और मल्टीप्लाई माइनस माइनस दोनों ऐड हो जाएंगे, साइन माइनस का आएगा तो कितना आ जाएंगे, माइनस थर्टीन, और ब्रैकेट से पहले प्लस का साइन, अंदर का साइन चेंज नहीं होता, यानी कि माइनस वन और मल्टीप्लाई सेवन में से फाइव गया तो कितने बचते हैं यहाँ पर, टू। तो ये कितना आ जाएगा, हाफ, और ये आ जाएगा माइनस के फिफ्टी फाइव, <clears throat> ये प्लस ये माइनस माइनस में आएगा, थर्टीन फोर ज़ा टी टू, माइनस वन टू ज़ा टू, ठीक है। अब आप क्या करेंगे आगे, तो हाफ को ऐसे ही रखें, ये तीनों के तीनों माइनस माइनस में हैं तो सबको इनको ऐड कर लेंगे। जब आप इन सबको ऐड करेंगे तो आ जाएगा आपके पास माइनस वन ज़ीरो नाइन, ठीक है। अब ये कितना आ जाएगा, माइनस वन ज़ीरो नाइन और अपॉन में टू। जब आप इसको इससे डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा आपके पास, ये आ जाएगा आपके पास minus fifty four point five, ठीक, यूनिट स्क्वायर। अब आपको ये मालूम है कि एरिया कभी भी जो है माइनस में नहीं होता, अगर एरिया कभी माइनस में आ भी जाता है तो उसको पॉजिटिव बना लिया जाता है। तो आप यहाँ पर लिखेंगे the area is always positive, इसलिए the area of triangle A C D, A C D का एरिया कितना हो जाएगा, इसका माइनस हटाकर फिफ्टी फोर पॉइंट फाइव आप कर दें, ये कितना हो गया यूनिट स्क्वायर, ठीक। अब आप क्या करें, इन दोनों यानी कि ए बी सी ट्राइंगल का एरिया और ए सी डी ट्राइंगल के एरिया को क्या कर दें आप, प्लस कर दें और आप ए बी सी डी का एरिया आपके पास आ जाएगा, ठीक है। तो इसलिए area of quadrilateral A B C D is equal to area of triangle A B C plus area of triangle A C D. अब area of triangle A B C जब आपने निकाला तो वो कितना आया था सेवनटीन पॉइंट फाइव, और प्लस जब आपने एरिया ऑफ ए सी डी निकाला है तो ये आया है फिफ्टी फोर पॉइंट फाइव। जब आप इनको ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा सेवेंटी टू यूनिट स्क्वायर, ये इसका आंसर आ जाएगा।